Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, GPT infra projects limited की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। वन रुपीज पर इक्विटी शेयर का एंट्रीम डिविडेंड भी डिक्लेयर कर दिया गया है। रिकॉर्ड डेट रखा गया ट्वेंटी फोर नवंबर का। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे और पहले गाइस हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर है लैक्स में, इनकम है 234.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 239.6 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 153 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यहाँ पे इनकम में माइनर सा डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 214.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 225 करोड़ का और सॉरी 222 करोड़ का पिछले क्वार्टर में और सितंबर 22 क्वार्टर में 146.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा डिक्रीज हुआ, ईयर ऑन ईयर के भी एक्सपेंसेस यहाँ पे इंक्रीज किया। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 19.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 17 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 6.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 13.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 13.2 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 5.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज है। ईपीएस 2.32 रुपीज का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस सिर्फ क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में डाउन है, लेकिन प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ है। अगर हम सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर, कंक्रीट स्लीपर और अनएलोकेटेड, इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि एवरेज है क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, बट प्रॉफिट इंप्रूव किया है। अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो इनकम है 224 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 239 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 150.5 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 209 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 218.7 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 142 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 15 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 20.7 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 11 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 15.5 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 5.8 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 1.96 रुपीज का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखिएगा तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में यहाँ पे स्टैंडर्ड में डाउन है और इनकम में भी डाउन है, लेकिन कंसोलिडेटेड का सिर्फ इनकम में डाउन था, इसलिए कंपनी एवरेज रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye.